करनाटक की गड़क पुलिस ने 19 सप्रेल को हुई चार हत्याओं के मामले में परदा फाश किया है जिसमें सरगना विनायक बकाले सहीद 8 लोगों की गिरफतारी हुई है जिसने अपने माता पिता और भाई कार्थिक बकाले की हत्या करने के लिए हमला वरों को 65 लाख रुपो की सुपालिती थी पुलिस अफसर ने बताया के कार्थिक परशुराम हादिमानी लक्ष्मी हादिमानी और अकांशा हादिमानी की गड़क के दसरा ओनी में हत्या कर दी गई थी कार्थिक भारती जनता पाठी के नेता प्रकाश बकाले और सुननदा बकाले के बेटे थे पुरिसुत्रों के अनुसार हत्या के पीछे भाईयों के बीच संपत्ती विवाद होने का संद्री है क्योंकि प्रकाश को अपनी सारी संपत्ती कार्थिक को देनी थी जिससे विनायक नाराज हो गया और उसने अपने माता-पिता और भाई को खत्म करने का फैसला कर लिया। यह संसनी के इस वारदात 19 सप्रेल की है विनायक बकाले ने अपनी माबाप और भाई की हत्या की सुपारी फिरोज खाजी को दी थी बकॉन पुलिस इस कॉन्ट्रेक्ट में ये तैह हुआ था कि तीनों की हत्या के बाद घर से लूटा गया सारा माल फिरोज ले जाएगा तैसाजीश के तहट फिरोज अपनी गैंग के लोगों की साथ प्रकाश बकाले के घर में दाखिल हुआ लेकिन यहाँ पर गड़ बड़ी हुगई असल में कार्तिक की शादी तैह होने की वज़े से उसके कुछ मेमान भी घर में आये हुए थे जैसे ही हमलावर घर में दाखिल हुए तो उन्हें देखते ही प्रकाश बकाले शोर मचाने लगे शोर सुनकर लोग भी इखटा हो गई लोगों की बरती हुई भीड से घबराई बदमाश अंदादुन फाइरिंग करते हुए वहां से निकल भागी इत्तफाक से इस फाइरिंग में अलग कमरे में चुपने की वज़े से प्रकाश और सुननदा तो बच गई लेकिन उनका बेटा कार्तिक बदमाशों की गोलियों कर शिकार हो गया साथ में तीन और लोग भी इस फाइरिंग में मारी गई जब पुलिस ने इस मामले में गहराई से परताल की तो उन्हें कार्तिक और विनायक के जगड़े का पता चला यहां से बिख्री हुई कड़ियों को जब पुलिस ने जोड़ा तो उसे साजिश का सिराप पकड़ में आ गया तमाम बड़ी खबरों के लिए बने रहे किन्नी टाइम्स के साथ वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूए